हेलो फ्रेंज फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को यह बताने वाला हूँ कि दोस्तो आप अपने SBI Bank का IFSC Code किस तरीके से पता कर सकते हैं जी हाँ दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को यही बताने वाला हूँ कि दोस्तो आप अपने SBI Bank का IFSC Code किस तरीके से पता कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से वो भी घर बैठे स्रिफ अपने पास्बुक से तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ तो दोस्तो पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को यह बताया था कि दोस्तो अगर आप अपने Yuko Bank का IFSC Code पता करना चाहते हैं तो उनके उपर भी मैं एक वीडियो बना दिया हूँ तो प्रेंस अपने SBI Bank का IFSC Code पता करने के लिए सबसे पहले आपको अपने हाथ में जो अपने पास्बुक है अपने पास्बुक को ले लेना है तो दोस्तो अभी देख सकते हैं कि दोस्तो हमारे पास ये SBI Bank का ये पास्बुक है जिसे कहते हैं हम लोग भारतिय एस्टेट बैंक तो दोस्तो ये ही है हमारे पास पास्बुक तो आपको कहीं जाने की कोई जरूरत नहीं है आप घर बैठे अपने SBI Bank का IFSC Code पता कर सकते हैं वो भी अपने पास्बुक से तो दोस्तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि ये मेरे पास SBI Bank का पास्बुक है जब हम अपने पास्बुक को इस तरीके से ओपेन करते हैं तो ओपेन करने के बाद दोस्तो यहां आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तो IFSC इस तरीके से आप सभी को देख सकते हैं IFSC इस तरीके से आपको IFSC Code यहां आपको देखने को मिल जाता है जो कि दोस्तो यह FSC code जो आप सभी को 11 digit को देखने को मिलता है दोस्तो आप लोग देख सकते हैं S B I N 00125 इस तरीके से आप लोग पता कर सकते हैं कि आपका bank का IFSC code क्या है और आप इस तरीके से पता कर सकते हैं घर बैठे बिल्कुल आसान तरीके से सिरिफ और सिरिफ अपने पास्बुक से अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आयो होगी तो प्लीज मेरे भाई वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में दी गए बेल आइकोन को अलके उपर प्रेस कर देना दोस्तो आज की वीडियो इतनी सी फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जैहिन वंदे मातरम